बहुत बड़े किसी विद्वान से या विफ्ती से या महिला से या पुरुष से जिसमें अक्षर ग्यान लिया हो बच्पन से डिग्रियां भी ली हो बड़ी सारी किताबें पड़ी हो और उसे अगर भाव में प्रग्या यानि कि भाव और चिंता में प्रग्या यानि चिंतन ग्यान और भावात्म ग्यान नहीं है भाव का घ्यान नहीं है और उनसे अगर आप पूछेंगे बुद्ध के वारे में हमें दो सब्द बताईए अगर उन्होंने पहले सथ notions नहीं किया है तो बुद्ध के वारे में जैसे ही आप उनसे पूछेंगे तो वो बुद्ध की एक हंस को देखा, देवदत ने उसको तीर मारा, सिध्धार्थ ने उसको तीर निकाला और घाल मरम पट्टी की और देवदत उसको जब लेने के लिए आए तो सिध्धार्थ ने कहा कि ये मेरा है, क्योंकि मैंने इसको बचाया है, और देवदत ने कहा कि मैंने इसको मारा है, इसलिए ये मेरा है दूसरी कहानी आपने सुनी होगी और चित्रमाला में देखी होगी कॉमिक्स में देखी होगी उसमें ऐसा है कि वो दिखाते हैं कि सिद्धात एक रत पे बैठे हुए है आगे रत जा रहा है और वो पूछते हैं कि ये आदमी को चार आदमी लेके क्यों जा जा रहा है एक अर्थी जा रही है वहां से एक डेट बोड़ी जा रही है तो वो कहते हैं कि ये आदमी मर गया एक आदमी आगे लाटी लेकर जाता है तो वो पूछते हैं गोड़े वाले से के ये क्या है तो वो कहते हैं के ये बूड़ा हो गया है एक आदमी बैठा बैठा खांस रहा है तो वो पूछते हैं ये क्या कर रहा है तो वो कहते हैं के बीमार है खांस रहा है तो ऐसे करके ये अवस्ताइं दिखाई जाती है अब सोचने वाली बाती है कि पूरे भारत में ये कहानी लगबग लगबग सब को दिखाई जाती है और इस कहानी का अधितर पार्ट जूटा है या मैं ये कहूंगा कि सारा का सारा पार्ट जूटा है क्योंकि सिधार्थ 11 जब 11 साल के थे तो वो अपने खेतों में जाते थे और वहाँ पे वप मंगल उत्सब में जो धान बोने का उत्सब था जो बड़े पैमाने पैमा होता था उस धान बोने के उत्सब में वो हल भी चलाते थे 11 साल के और वहाँ उन्होंने अपने स्वयम के म खतम हो गया, तब उन्होंने वो याद करके अपना ग्यान निकाला, ऐसा उन्होंने बताया गिया है। पहली बात, दूसरी बात यह है, कि वो राज कुमार सिधार्त नहीं थे, वो कुमार सिधार्त थे, क्योंकि राज का, राज का या राज्य का, वहाँ पे कोई मतलब नहीं था वो गड़ राज़ था गड़ का मतलब सभी चलते थे तो सिद्धोधन भी वहाँ पे राज़ा नहीं थे और महल होने की जो कलपना दिखाए जाती है और जो फोटो में दिखाए जाते हैं और उनके पास खेत जरूर थे जो कहते हैं कि उन्होंने बहुत महनत करके खेत बनाये थे पत्थर बत्तर हटा के और एक हजार हल उसमें चला करते थे एक साथ जब वो एक साथ धान की बुगाई करते थे और सबसे बड़े वो वहाँ पे कास्थकार थे या खेतिय थे यानि खेत के मालिक थे और सबसे बड़े महाँ के वो किसान थे इसलिए साक्य का मलब सबजी होता है साक्य के वंस थे और साक्य के वंस में सबसे बड़े वो साक्य के जमीन के यानि खेतिय थे ऐसा बताया जाता है तो ये कहानी जो बच्पन से हमारे दिमाग में डाली जाती है और जो कहानियां हमें चित्रों में दिखाई जाती है एक कहानी को दिखाके सारा का सारा धम छपा दिया एक जोटी कहानी को दिखाके सारा का सारा बुद्ध छपा दिया वावा साव अमेट करने भी इस कहानी के कहीं जिक्र नहीं किया है और कोई ये कहानी कहीं तीपी टग में मिलती भी नहीं है क्योंकि ये बड़े कमाल की बात है कि कोई व्यक्ति जो धंब सिखा रहा है और जिसकी सब्दावली इतनी जबर जस्त है भगवान बुद्ध की जो शब्दावली थी जिसमें सब्द सबसे ज़्यादा थे सब्द संग्रे सबसे ज़्यादा थे और कैई भासाओं को वो जानते थे और एके सब्द का उन्होंने मतलब बताया और कुछ नई सब्दी भी उन्होंने बनाए जो बीच-पीच में आते रहे तो जो व्यक्ति इतने सब्दों का संग्रे रखता हो इतनी बड़ी डिक्शनल जिसके पास हो वो व्यक्ति क्या ये नहीं जाने का अगर बूड़ा क्या है, बीमार क्या है ये व्यक्ति की अवस्था क्या है, क्या नहीं है ग्यान प्राप्त करने के लिए जा रहा है और जिसको बता दिया कि इसका संपूर्ट सरीर बहुत अच्छा है और स्वस्थ है और जो रहता है तो बड़ी कालपनिक सी बात लगती है कि उनको यह पता नहीं है कि बूड़ा कौन है ये बीमार कौन है और ये जो मिर्तू है वो क्या है ये बातें बड़ी अजीव सी लगती है क्योंकि ये बातें खास उद्देश से दी गई है इसलिए ऐसी चित्रमाला हों ऐसी कहानी अगर आपके सामने आती है तो उसमें 100% निकाली है और 100% पूछिए 100% जानिये तो आपको पता चलेगा कि ये चित्रमाला ये जो कहानी है ये आपके दिमाग में ये आपके बच्चों के दिमाग में क्यों डाली जाती है और आज की डेट में बहुत साहित अपलब्द है जो बलकुल सचा है अच्छा है फिर भी आप इसा खोजिए देखिए जानिये धन्यवाद